बहुत सारे बच्चों का मुझे मेसेज आया कि फर्ड ट्राइल बैलेंस का वणशॉर्ट वॡिडियो डालो तो ले आया हूं बच्चों मैं आप के लिए तार्वset वीडियो जिसमे पूरा ट्राइल बैलेंस कवर किया हैं जस्ट और 90 मिनेटस में यह बेसिक से लेके advance तक सारे concept cover किये trial balance में जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि trial balance होता क्या है उसका format क्या होता है ये ledger फे trial balance क्या बनता है ये missing figure कैसे निकालें ये suspense account क्या है सब बताऊंगा बट मेरी आपसे एक request है कि ये lecture एंग तक देख लेना ये 90 minutes आप lecture देख लो और उसके बाद आप मुझे बताना कि आप trial balance में expert बने या नी बने आप इतने expert बन जाओगे कि आप अपने seniors को भी trial balance सिखा दोगे so without wasting time let's start the lecture what is a trial balance so student हम ये trial balance बनाते क्यों है क्या जरुत पड़ गई हमें trial balance बनाने की इसको समझने के लिए आपको जानना होगा about the accounting process मैं आपको समझा चुका हूँ accounting process में क्या होता है सबसे पहले business identify करता है कि भाई जो business transition हो रही है अगर मैं accountant हूँ कि ये business transition books में record होगी या नहीं होगी तो पहले मैंने identify कर दिया उसके बाद मैं उसको पैसों में measure करूँगा भाई ये transition कितने की है एक लाक्य है दो लाक्य मैंने measure भी कर दिया उसके बाद मैं उसको record करूँगा क्या करूँगा record करूँगा और record कहां करता हूँ आप सब लिगों को पता है कहां करता हूँ general proper के अंदर पर books of accounts के अंदर record कर दिया record तो आपने कर लिया उसके बाद मैंने क्या बनाया था उसके बाद मैंने ledger बनाया था याद है ना आपको ledger जहां पर मैं सारे accounts का ledger बनाता हूँ दुनिया में जितने भी accounts है ना जितने भी account जो मेरे बनेंगे vehicle account, rent account salary account, debtor account मैं यह सब उसको बता दिया तो ए tierra हमने बना दिया तो हमेड़ यहां तक तो समझ में आ गया कि हमने पहले हमने पहले identify किया फिर हमने major किया फिर record किया फिर हमने classify किया लेजर के अंदर हम पॉछ चुके है हैं वेरे वेरे crucial important 10 पाट आफ अकाउंटिंग प्रोसेर समिराइब जहां पर पूरी अकाउंटिंग की फ्टोरी चालू होती है जहां पर हम बनाईगे प्रॉफित लॉस अकाउंट ये तो आज मैं आपको ट्राइल बैलंस बताने वाला हूं ये ट्रायल बैलंस क्यों मनते हैं हमने लेजर बना दिया यह रैंट अकाउंट मना दिया बहुत सारे लेजर बना दिये अब बाद बताओ एक normal company में कोई भी company आप Reliance ले लो विप्रो ले लो इंपो वे ले लो उसमें क्या एक दो फोलूँगा ये रहा लेजर रेंट का मैं बोलूँगा ये रहा रेंट का खर्चा ये रहा वहिकल का ये रहा ऐसे मैं डूनता रहूंगा अगर मैं ऐसे डूनने लग गया तो भाईया बहुत टाइम लग जाएगा तो मैं क्या करूंगा मैं एक ट्राइल बैलेंस बनाऊंगा It is just like an index जो आप index बनाते हो ना front page में अपनी copy के अंदर बनाते हो या नहीं बनाते हो बनाते हो ना कौन से page पे क्या है कौन से page पे आपने क्या लिखा हुआ है It is only a type of index जहां पे मैं सारे account जितने भी मेरे ledger बने हैं अब तक accounts के अंदर जितने भी मेरे ledger बने accounts के अंदर उन सब को मैं summarize करूँगा उनको मैं क्या करूँगा क्या करूँगा मैं summarize करूँगा और उनका एक अलग से trial balance बनाऊंगा क्या बनाऊंगा trial balance बनाऊंगा और यहां पे उनके balance लिख दूँगा debit का debit balance के अंदर credit का credit balance के अंदर सब थोरा मतलब समझा दो ना जैसे rent account है अब पूरे साल में मैंने कितना rent पे किया तो इन सब का total करो अगर आप इन सब का total करने बैटोगे तो let's up ओ 3 लाख रुपे आ रहा है तो पूरे साल के अंदर मैंने 3 लाख रुपे rent पे किया तो इसका मतलब है rent का debit balance है credit balance है आप मुझे बताओ एक मिनट what is debit balance debit balance का मतलब होता है जब debit side ज़्यादा होती है तो वो debit balance ओके यहाँ पे debit side का आप total करो इसका total 3 लाख रुपे आएगा तो भाई मैंने यहाँ पे date लिखी suppose करो date लिखी 31,3,23 को तो मेरा जो balance आया buy balance carry dump इन सब का total कितना हो जाएगा 3 लाख रुपे हो जाएगा क्या हो जाएगा 3 लाख रुपे हो जाएगा और यह total कहां जाएगा यह total मैं trial balance में लिख दूँँगा यह रा मेरा rent expense का 3 लाख रुपे तो यह debit में क्यों आ रहा है लेजर में closing balance कहां पर आता है credit में आता है तो इसका मतलब वो debit balance है तो यहां पर यह debit जादा है पूरे साल में मैंने इतना खर्चा rent का किया similarly मैंने पूरे साल में vehicle इतने का खरीदा मैंने इतने की pay की मैंने data इतने का pay किया मैं इसका total करूँगा 2.000.000 इसका total करूँगा 4.500.000 let's up मैं example दे रहा हूं 2.000.000 इसका कितना होता है 40.000? इसका फर 1.000.000 यह सब मैं यहां पर लिख नूँगा 4.500.000, 1.000.000 1.000.000 वेहिकल 2.000.000 यह सब मैं लेजर बना दूँगा तो यहाँ पे मैंने ledger आपको क्यों बताया यहाँ पे ledger इफले बताया कि पहले मैं ledger बनाऊंगा उसके बाद मैं क्या बनाऊंगा trial balance बनाऊंगा तो trial balance क्या बताएगा अगर मुझे कोई भी कोशिल पूछ ले कोई भी मुझे पूछ ले, government पूछ ले मेरा auditor पूछ ले, चलो बताओ पूरे साल में तुमनारे पास क्या-क्या है क्या-क्या खर्चे किये तो मैं जट से ये copy-woppy नहीं खोलूँगा, एक paper निकालूँगा, एक simple सब यहाँ से मैंने एक paper निकाला और उस paper में मैंने ये सब लिख दिया कि भहि पूरे साल भरके अंदर में पास as of now एक लाख रुपे cash है अब ये trial balance क्या बताएगा कि मेरे पूरे साल में में पास एक लाख रुपे cash है में पास अब भी वहीकल पड़ा है 2 मेरे पास वहीकल पड़ा है 2 लाख काड़ी पढ़ ये 2 लाख की में पास मैंने पूरे साल में purchase किया है 50 फजार का पूरे साल में मैंने बेचा है 6 लाग का मैंने पूरे साल में salary किया है 4 लाग 50 फजार की rent pay किया है 3 लाग रुपे का debtor ए 1 लाग ये क्या बताएगा ये trial balance बताएगा हाँ अगर आपको break up auditor आया बोले का अच्छा ये trial balance है तो बताओ इसका break up बताओ वो बोले का चलो इसका break up बताओ चलो ये rent का break up बताओ मैंने का अच्छा rent का break up बताओ ये रा rent का break up मतलब ये पाव सारे documents है auditor को कोई परेशानी होने की जरूती नहीं है इसका मतलब है trial balance क्या बताता है, जितने भी मेरे account है, उन सब account का जो balance है, जो balance है, वो मैं यहाँ पे club कर लेता हूँ, debit का debit में आएगा, credit का credit में आएगा, तो trial balance क्या बताता है, trial balance is a list of debit and credit balance, taken from the ledger, मैं ledger से लेता हूँ, मैंने ledger बनाया, पहले legislature, पहले general entry के लिए, cashbook, general entry में रिकॉर्ड के लिया, उसके बाद मैंने ledger बनाया, लेजर के जो जो balance है ये इसका balance ये इसका balance ये इसका balance ये इसका मैंने index बनाया index ही तो है trial balance और ये मैंने index बनाया और देखा ये यहाँ पर total आ गया clear है it also include cash और bank balance cash और bank balance भी इसमें आएगा कितना cash है में पर एक लास रुप देगा cash है ये सब बताएगा trial balance आपको सब बताएगा वह यहाँ so trial balance और balance sheet में फर्क क्या है थोड़ी देर रुको आपको वह भी शमन में आ जाएगा balance sheet और trial balance में फर्क क्या है अभी ये तो हमारा पहला step है accounting जो final account बनानेगा पहले मैं trial balance बना दूगा तो trial balance क्या है it is a list of debit and credit balance यहाँ पर debit जादा है तो debit में आएगा credit जादा है तो credit में आएगा पर कैसे बनेगा format क्या है सब समझाओंगा don't worry मैं हूना आपके लिए but मैंने आपको क्या बताया आपको format तो मैंने आपको अदा दिया क्या है trial balance का format कि यह मेरा format है यह debit है यह मेरा credit है आप एक बात ध्यान रखना debit का total हमेशा credit के total से match करेगा the sum of debit and credit has to be equal मतलब अगर debit दफला का रहा है तो credit भी दफला काना चाहिए ऐसा हो ही नहीं सकता कि debit का total आ रहा है 12,00,00 और credit का total आ रहा है दफला नहीं हो सकता debit और credit का total same होगा सर क्यों सर ऐसी कैसे आपने बात कर ली अलग-अलग भी तो हो सकता है नहीं हो सकता हम double entry system follow करते है double entry system में क्या होता है अगर मैं कोई entry कर रहा हूं suppose करो मैंने furniture खरीदा furniture खरीदा मैंने suppose करो furniture खरीदा राहूल से और उसको मैंने pay नहीं किया तो भाईया furniture में पार एक लाग रुपे हाया और मैंने राहूल को एक लाग रुपे मुझे pay करने है तो भाईया ये जो account है जितने account का debit होगा उतने account से ही तो credit होगा कभी ऐसे हो सकते है क्या कि debit दो लाग का हो credit एक लाग का हो नहीं कभी नहीं होगा मैं general entry में बता चुका हूँ जितने का debit होगा the sum of debit has to be equal to the sum of the credit ये बात हमेशा दान रखोगे तो trial balance का total हमेशा match होना चाहिए the debit and credit has to be equal अगर आपका equal नहीं है तो 100% आपने गलती की है वाप अगर equal नहीं है तो 100% आपने कोई ना कोई गलती की है बतसर अगर equal है तो हम 100% सही है क्या नहीं है सब्सर आप क्या बात कर रहे हो अगर हमारा trial balance equal आ गया देखो इना यह 10 लाग रुपे हैं यह 10 लाग रुपे हैं दोनों equal आ गये तो क्या हम दोनों को हमान ले कि हमारा question सकता हूं या trial balance का total debit credit का equal आ रहा है तो वो 100% मैंने सही बनाया पर सर आप arithmetic accuracy बोल रहे हो क्या मैं 100% सही हूं मैंने पूरा question सही किया अगर trial balance match हो जाता है जरूरी नहीं है सर ये क्यों बोल रहे हो जरूरी नहीं है चलो answer बता देता हूं देखो होता क्या है मैं हूँ एक accounting normal इंसान हूँ अगर मेरा trial balance match हो गया चलो और मैंने का कि मैं 100% सही हूँ पर होता क्या है कभी कभी इना accountant से गलती हो जाती है suppose करो उसने rent की जगा उसने कुछ और word use कर लिया उसने let's suppose rent की जगा use कर दिया telephone expense यूट कर लिया telephone expense मतलब trial balance बनाया उसने ये trial bank debit credit बनाया total भी same आ रहा है पर उसने rent की जगा नाम क्या रख दिया telephone expense गलती कर दी मतलब है rent account तीन लाग पर उसने यहां पर trial balance में लिख दिया telephone expense तो अब आप बताओ आपने वही किया क्या गलत किया तो इसका मतलब है अगर मैंने कोई गलती की है तो जरूरी नहीं है कि मेरा trial balance मैच हो रहा है तो I can be reasonably sure कि चलो भाया मेरा अब तक का process ठीक है यह match होना जरूरी है match नहीं हो तो 100% आपकी गलती है और यही मैंने यहां पर लिखा हुआ है trial balance should always match always ऐसा कभी नहीं होगा कि match नहीं होगा पध्यान रखना अगर वह match हो रहा है तो इसका मतलब यह नहीं कि मैं 100% सही हूँ में प तो rectification of error के अंदर सीखेंगे जहां पर मैं आपको गलतियां बताऊंगा क्या-क्या लोग accountant गलतियां करते हैं पर अभी हम trial balance करेंगे तो मैं आपको बता चुका हूँ जहां पे ledger खतम होता है जहां पर ledger खतम होता है वहां पे trial balance शुरू होता है picture तो अभी शुरू हो रही ह यहां पे picture शुरू हो रही है जहां पे ledger खतम हो रहा है तो ध्यान रखना वह मिता बच्चंग का डायलोग है ना जहां पे हम खड़ आते हैं वहां से ही line शालू होती है बस यहां पे ledger जहां खतम होता है वहां पे trial balance चालू होता है तो ध्यान रखना पहले ledger बनेगा उसके बाद trial balance पहले trial balance नहीं पहले ledger और उसके बाद trial balance ओके चलो समन में आ गया तो यह format क्या है format में आपको बता चुका हूं debit or credit का पर सर इसका मतलब क्या है कैसे मालूम चलेगा कि यह debit में आएगा यह credit में आएगा चलो यह तो आपको समन में आजएगा आप ledger बना होगे पर म बहुत बच्चे miss कर जाते हैं और यह आपको आगे जाके बहुत काम आएगा आपको लगेगा क्या फालतू rule बता रहे हो सर यह rule आपको आज नहीं तो दो तीन question के बाद आपको समन में आजएगा कि सर ने यह rule बताया था यह हमेशा mind के अंदर ध्यान रखना क्या rule है आपक आटिफिशल और पर самых पषमान अगा नंगा कर भोडेंशन में की में आथा क्रेडिट है देख पर्सनल अकाउंट में К Verm 지도 evil की top 60чик of the 2100 की ऐने Yeti स्ने केश ने किया तो उसका वेलेंस कहां पए आ रहा है यहां पर आने का मतलब क्डिट साइड मैं हार रहे है बैलेंज टर टाल कित रहे तो chyba vy बैलेंस इसे कौन आ देखहा हूं है मैं सब पता है हाँ अरे credit balance नहीं है debit balance सर कैसे अरे बताता हूँ न देखो 40 20 साट तो debit क्या हुआ debit का total कितना हुआ credit का total balance निकालने के balance निकालने के पहले credit का total कितना है सर बैलेस का credit का total है 10000 इसका मतलब है 60,000 debit में 10,000 credit में दोनों को बराबर करने के लिए मैंने 50,000 रुपीज बता है तो ultimately 50,000 रुपीज is my debit balance because debit जादा है 60,000 की मैंने राहूल को समान बेचा 10 उसने पैसे दे दिये तो मुझे राहूल से 50,000 रुपे लेने है मतलब राहूल is a debit balance मुझे उसे पैसे लेने है मेरा asset बन रहा है मुझे लेने है तो यहाँ पर debit जादा है credit कम है तो balance credit में आया और यही next year का opening बन जाता है या next month का opening बन जाता है और वो debit में आएगा तो ध्यान रखना closing balance जहाँ पर भी जाता है वो हमेशा अगर credit में आएगा तो debit balance debit में आएगा तो credit balance तो personal account है यह राहूल personal है तो यह जो balance है यह जो balance है इसको मैं बोलूँगा debit balance क्यों sir क्योंकि debit side जादा है तो 50,000 रुपीज जो है न वो debit balance है मतलब debit side जादा है मुझे राहूल से लेने है अच्छा एक और account बता हूँ चलो एक और account नेहा account नेहा account क्या है नेहा account क्या है अब यहाँ पे मैंने नेहा से purchase किया purchase किया और उसको pay किया 70 और 20 का purchase किया 90 का purchase किया 30 पे कर दिया अभी भी मुझे 60,000 रुपे नेहा को देने है तो sir यह debit balance है यह credit balance है यह देखो credit side ज्यादा आ रहा है credit side आ रहा है 90 और debit side आ रहा है 30 तो यह जो balance है यह मेरा credit balance है क्यों? क्योंकि credit side ज्यादा आ रहा है नेहा का credit से ज्यादा आ रहा है मुझे नेहा को pay करने है 90 उसने मुझे मैंनेस को pay कर दिये 30 तो टोटल मुझे 60 पे करने है credit balance यहां पर credit जा रहा है debit कम आ रहा है तो यह balance आगया 60 यह इस balance को मैं बोलूँगा credit balance because credit side जादा है और यही मेरा अगले मन्त का या अगले साल का मेरा opening balance बन जाएगा और यह जो opening balance होगा वो credit के अंदर आएगा तो यहां पर पर यह मैंने क्यूँ बता रहा हूँ मैं बताता हूं रिजन बता रहा हूं personal account क्या रहू लो या प्रियंका बो कोई भी हो उनसब का जो account है उनका debit balance भी हो सकता है जैसे यह है और उनका credit balance भी हो सकता है जैसे कि यह है दोनों हो सकते हैं तो मैं आपको यही बताना चाह रहा हूँ कि personal account कहां लिखा हुआ है मैंने यहां पर personal account के debit balance भी हो सकता है और credit balance debit balance का मतलब क्या है कि मुझे उससे पैसे लेने है जैसे राहूल है asset में आएगा जब मुझे किसी पैसे लेने होते है तो वह balance sheet में asset में आता है तो personal account में debit balance भी होता है अच्छा credit balance जब मुझे किसी को पैसे देने है इट मीन वी हैव टू पे मनी टू द अधर हमें अधर को पैसे देने है इट वी शोन इन्द लाइबिलिटी जैसे निया है मुझे नहा से मैंने 90 का समान खरीदा 30 का मैंने इसको पैसे दे दिये 60 अभी भी देने है तो यह मेरी liability में आएगा 60,000 रुपे यह मेरी liability में आएगा 60,000 रुपे current liability में आएगा clear है समझ में आ गया तो ध्यान रखना personal account का balance debit भी हो सकता है और credit भी हो सकता है and it is always balance हमेशे उसको balance करते हैं हमेशे balance करते हैं okay समझ में आ गया हम इसको balance करेंगे तो यह चलो एक फटा फट एक question करें और देखे चलो हमें answer आता है क्या due to rahul अगर question में trial balance में लिखा हो due to rahul तो अभी आप मेरा question हो भूल जाओ मुझे rahul को pay करने है तो credit balance होगा मुझे किसी को पैसा pay करना है तो credit due from पूजा मुझे पूजा से पैसे लेने है from पूजा due from पूजा English समझो ना अरे मुझे पूजा से पैसे लेने है तो debit balance outstanding salary यह भी तो personal account है ना representative personal account यह खर्चा account नहीं है personal account मुझे salary pay करनी है credit balance मुझे देना है किसी को जब मुझे किसी को कुछी देनी होती तो credit लेनी होती है तो debit prepared expense मैंने पहले से खर्चा pay कर दिया तो भाया मुझे उससे service देनी है मैंने telephone वाले को अगले दो साल का पैसा पहले ही pay कर दिया तो मुझे उससे service लेनी बाकी है तो मेरा asset है क्यों sir अरे भाया मैं अब दो साल का पैसा मैंने पहली दे दिया तो अब मैं उससे service लूँगा तो मैं उससे क्या करूँगा मेरा asset है या तो मुझे पैसे वापिस करें telephone वाला या मुझे service दे क्रेडिटर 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 क्या होता है जब ये credit balance होता है क्या होता है credit balance मतलब मुझे उसको पैसा pay करना है debtor मतलब मुझे पैसा किसी से लेना है amount lying in the bank मेरे bank में 5 लाक पे पड़े वे हैं तो वो क्या हुआ मेरा वो मेरा asset ही हुआ ना तो इसको क्या बोलूँगा मैं मेरा ये account ठीक है ना समन में आया है और loan taken from bank मैंने bank से loan लिया तो मुझे bank को पैसा देना है अगर मुझे किसी को पैसा देना है तो oh credit balance बात समन में आई तो वापिस समझा दू हो गया personal account debit का मतलब मुझे पैसा लेना है credit का मतलब मुझे पैसा देना है ये सारे postal account है मैंने loan लिया bank से तो भाईया मुझे पैसा देना है ना bank को तो वो credit balance आ गया okay real account real account क्या होता है real account land account building account furniture account recall account जिसकी life एक साल से ज्यादा हो goodwill account intangible account यह अब बता चुका हो यह साल है real account है assets जो भी मेरे assets होते हैं वो real account होते हैं laptop हो गया furniture हो गया अब एक बात बताओ एक मज़े की बात बताओ इनका हमेशा debit balance होगा कभी भी credit balance नहीं होगा है उनका balance debit होगा credit नहीं होगा नहीं it will never ever be credit सर कैसे सर चलो या example बताता हूँ आपको क्या example सम्दाना पड़ता है vehicle account vehicle account क्या लिखावा है मैंने एक vehicle खरीदी 50 की फिर मैंने एक और खरीदी 30 की total vehicle कितनी 80 की एक बात बताओ में पास दो गाड़िया है 50,000 की और 30,000 की अब यह या तो यह गाड़ी में पास है या नहीं है it cannot be negative मतलब मैंने 80 यह गाड़ी खरीदी तो अब मैं अगर उसको बेश भी दूँगा तो भाईया 60 में बिकेगा, 70 में बिकेगा, 50 में बिकेगा, 20 में बिकेगा, ultimately मेरी vehicle जीर हो जाएगी मेरे पास जो गाड़िया पड़ी यह जो दो बाइक पड़िया अगर जल भी गई तो भी जीर होगी यह कभी negative में नहीं हो सक कैसे हो सकता है, आप किसी को पूछो आप गाड़ी है क्या, नहीं में पास माइनस में गाड़ी है, माइनस में क्या होता है गाड़ी, गाड़ी यह तो है यह यह जीरो है तो यह जीरो यह तो यह पास या फिर गाड़ी है 5 लाग की, पर माइनस में क्या होता है, तो ध्यान रखना रियल अकाउट लेप्टप अकाउंट लेक्टप या तो है या नहीं इत कैनोट वी रियल अकॉंट कैनन डाफल हमेशा हमेशा माय में में बैठा दो हमेशा ज़ैविफ जादा होगा credit कम होगा, ये debit ही ज़ादा होगा ऐसा कभी नहीं होगा credit ज़ादा आ जाए, कभी नहीं होगा ये debit 80 है credit में कुछ नहीं है तो balance आ गया इसका balance क्या होगा है debit, 50 debit 30 debit, credit में 0 है तो balance कितना आ जाएगा, इसका 80,000, तो ध्यान रखना, real account का हमेशा हमेशा debit balance होता है और real account हमेशा मेरे asset side में ही दिखेगा क्योंकि debit balance है या तो है या नहीं है land है या नहीं है building है या नहीं है वो यहां पर दिखेगा ओके तो real account will always have a debit और इसको मैं asset में दिखाऊंगा और उसको मैं balance करता हूं हमेशा तो सर एक बात बताओ चलो एक एक जामपल फटाफ़ टेस्ट ले लो चलो बताओ machinery का डेबिट बैल मशीनरी रियल account है फर डेबिट होगा credit होई नहीं सकता दिमाग लगाओ ना यार कोशन में आगया मशीन भी अब आप बोलोगे फर ने गलत कोशन दे दिया उसमें बैलेंस तो लिखा ही नहीं डेबिट खेडिट बैलेंस दिमाग लगाओ ना मशीनरी रियल यह इटके रभी negative पेटेट वभी फंडीचर या तो है या नहीं है cash या तो है नहीं है एसा कभी नहीं होगा कि मेरे पास cash है negative me cash क्या होता है होता ही नहीं है तो ध्यान दखना real account के हमेशा debit balance ही होगा question में लिखाओ या नहीं लिखाओ आपको assume करना पड़ेगा क्योंकि real account है तो वो negative balance होई नहीं सकता debit balance ही होगा और हमेशा asset side में ही दिखेगा ये nominal account नहीं बतलता है आप लगे हाथो चलो nominal account एक होता है income होता है तो जो expense होती है जैसे rent expense हो गया salary हो गया telephone हो गया traveling हो गया इन सबके debit balance होंगे तर क्यों अभी आप बताओ ना चलो nominal account expense will always have a debit balance जैसे एक्जामपल बताओ ना जैसे rent account खर्चा है खर्चे को मैं क्या करता हूँ हमेशा debit करता हूँ अरे आपको रूल पता है नहीं पता मैंने आपको बताया भी था ना अगर आपको याद नहीं है क्या आपको मैं भी आपको बता देता हूँ आपका होगा जब जब खर्ण होगा वो debit होगा देखो खर्ण हुआ debit हुआ तो सबस्क्राइब कर्द थे होते हैं कभी भी खर्ण क्रेडिट किया ओगा कभी बिखिए बीजी सटेंन अलोन क्रेडिट नहीं होगा डेबीट ही होता है खर्चा कौण देख आपको पता है चब मेरी इंकंब बढ़ती है यह मेरी इंकंब होती है तो इसका मतलब है कि सर इंकंब का हमेशा क्रेडिट balance होगा, ओके, तो जैसे commission income है, तो मेंपा commission income आई, मैंने entry क्या क्योंगी, जब मेंटास commission income आई, तो मैंने entry की cash account, debit to commission income, भ़ई cash मेला बढ़ गया, और commission income आगया, तो commission income क्या हो रही है, यह क्रेडिट हो रही है, तो जो credit हो गा, तो credit होगा, मतब credit side हमेशा जादा आएगा, debit side कम आएगा, तो यह credit side total हा रहा है, 18 आजा तो यहाँ पर अठरा आजाएगा, और यहाँ पर जब आपका खर्चा होगा, तो यह खर्चे का total हमेशा debit side जादा होगा तबी तो इसको मैं, यह मेरा debit balance है, ठीके न, तो ध्यान रखना, खर्चे का हमेशा debit balance होगा, और rent और income होगी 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 होगा, और यह बाद रखना, nominal account को हम कभी भी balance नहीं करते, साल के अंट में, सर क्यों नहीं balance करते, यह मैं final account बताऊंगा, अब भी बताऊंगा तो आपको समझ में नहीं आएगा, अब भी आप ये जान लो nominal account को मैं balance कभी भी नहीं करता हूँ इसको मैं trading of profit and loss में transfer करता हूँ ये balance sheet में कभी भी नहीं दिखेगा nominal account आपका balance sheet में कभी भी नहीं दिखेगा वो trading of profit and loss account के अंदर ही जाएगा I repeat, nominal account will never ever be shown in the balance sheet it will be shown in the trading of account ये अभी आपको समझ में नहीं आएगा ये आपको बाद में समझ में आएगा चलो फटाफट एक बाद समरी कर लेते हैं salary का हमेशा खर्चा है debit balance question में लिखाओ या नहीं लिखाओ rent खर्चा है debit खर्चा है नहीं है debit होगा commission income, income मतलब credit होती हमेशा तो credit होगा telephone expense खर्चा है debit sales sales तो मेरी income है सर हमेशा credit purchase मेरा खर्चा है खर्चा हमेशा खर्चा जो होगा वो debit में होगा income जो होगी वो credit में होगा क्योंकि आपको तो क्या है ये rule पता है खर्चा हमेशा debit होता है जब जब होता है income हमेशा credit होती है तो जो खर्चे account होंगे, rent account, salary account, telephone expense, यह सब debit है और जो income है वो उनका credit है तो फटा फट मैं summary बता देता हूँ, personal account का debit भी हो सकता है, credit balance भी हो सकता है और इसको मैं balance करता हूँ, real account का सीरफ और सीरफ debit होगा, या तो मैं पर land है, vehicle है या नहीं है और इसको मैं balance करता हूँ, nominal account का debit or credit balance दोनों हो सकता है अगर debit balance है तो वो खर्चा है, credit है तो वो income है, और इसको मैं कभी भी balance नहीं करता हूँ यह मैं आपको बापने बताँगा, क्यों नहीं मैं इसको balance करता हूँ, यह मैंना लिग दिया परस्नल अकाउंट का देखो यह बहुत important है अभी आपको देखना ट्राय बैलेंस हो जाएगा परस्नल अकाउंट का debit balance एसेट में दिखेगा, credit balance का दिखेगा, liability में अगर मुझे राउल से पैसे लेने है तो एसेट में नेहा को पैसे देने है, तो liability में credit balance हो गया, real account हमेशा एसेट में आएगा, liability में आही नहीं सकता वेकल अकाउंट, land account, furniture account और nominal account हमेशा profit and loss अकाउंट में दिखाते हैं, हमेशा profit and loss अकाउंट के अंदर ही दिखाते हैं, यह मैं आपको बात देता हूँगा, debit के दोनों हो सकता है clear है, चलो एक काम करें, अब एक question करें trial balance का, चलो आपने सब बता दिया, debit क्या होता है, credit balance क्या होता है अब आप एक question करा दो, चलो मैं एक question start करता हूँ, कौन सा question start करता हूँ, prepare the trial balance from the following information of Ramesh Limited as on 31-3-2023 account name, vehicle, machinery, creditors, furniture, etc, etc, अब मुझे क्या बनाना है, मुझे trial balance बनाना है, कितना simple है, trial balance बनाने के लिए मैं क्या करूँगा, पहले मैं लिखूँगा, particular, क्या लिखूँगा, particular लिखूँगा, यह यहाँ पे हो जाएगा, फिर यहाँ पे मैं लिखूँगा, LF, ledger folio number क्या लिखूँगा, debit or credit, और उपर लिखूँगा, trial balance, कौन सी company का बना रहा हूँगा, company का नाम लिखा हो, तो मैं रमेश का बना रहा हूँ, तो रमेश, limited, azon, कब का बना रहा हूँ, मैं, 31,3, 31,3,23, मतब 31st March, 2023 को मेरी position क्या है, वो मैं बताऊँगा, तो particular, LF, ledger folio, debit or credit, बस आपको क्या करना है, तो देखते हैं, चलो, vehicle, चलो, पहले मैं simple लिख देता हूँ, vehicle, एक बात बताओ, vehicle कौन सा account है, पर real account है, अब आपको समझ में आएगा, मैंने वो क्यों बताया, vehicle है, real account, और जो real account होता है, उसका तो हमेशा debit होगा, या तो vehicle है, या नहीं है, जहाँ पर नहीं लिखा हुआ, यह debit है, कहीं लिखा है, यह debit है, नहीं लिखा हुआ, तो इसका मतलब है, कि यह debit balance होगा, वेकल कौन सा account है, यह एक real account है, तो यह मेरा debit में ही आएगा, या तो vehicle होता है, या नहीं होता है, it can never be a credit balance real account, machinery, machinery भी तो real account है, मैं आपको बता चुका हूँ, real account का balance हमेशा हमेशा debit ही होता है, या तो machinery है, या नहीं है, it cannot be a negative machinery, तो हमेशा real account का जो balance होगा, वो क्या होगा, हमेशा हमेशा debit balance ही होगा, कितने की machinery है, सर्फ 35,000 की, उसके बाद creditor, creditor क्या हो गया, तो creditor हो गया, आपको जिसको आपको पैसे pay करने है, जिसको आपको पैसे pay करने है अगर मुझे किसी को पैसे pay करने है तो वो creditor हुआ personal account है debit balance भी और credit balance है creditor मतलब मुझे उसको पैसे pay करने है इसका मतलब है credit balance है जिसको भी मुझे पैसे pay करने होते है उसका credit balance होता है तो 20,000 रुपे okey furniture furniture कौन सा account है for real account है Friday to personal है it can be a debit or credit दोनों जब देना है तो credit लेना है तो debit मुझे देना है तो मैंने credit में लिखा okay furniture real account है भाया मुझे तो furniture या तो है या नहीं है it can be negative furniture तो it will be always be it will be always be a debit balance cash in hand मेरे पास cash पढ़ा है real account है भाया cash या तो है या नहीं है it cannot be negative तो हमेशा cash का balance debit ही होगा कभी भी credit में कभी भी नहीं जाएगा cash हमेशा आएगा या minus होगे zero जाएगा negative नहीं होगा bank balance bank balance दोनों हो सकते हैं bank balance दोनों हो सकते हैं आपकी बात सही है bank में overdraft भी हो सकता है और low भी हो बता है question में कुछ नहीं लिखावा तो मैं resume करूंगा कि मेरे मेरे bank में 70,000 रुपे पड़े हैं मेरे bank में 70,000 रुपीज है इसका मतलब है मेरा वो debit balance है देखो debit balance का मतलब हो गया जब कोई real account होता है इसका मतलब है कि वो मेरी property है मेरे bank में फटर पड़े है जो भी मेरा bank है तो वह मेरा ही तो है पैसा बैंक में मैंने safe के लिए रखा हुआ है तो 70,000 रुपे डेटर डेटर कहां जाएगा अब आप बताओ डेटर कहां जाएगा अब आप बताओ चलो एक मिनट एक मिनट हाँ सॉरी डेटर कहां जाएगा बताओ जलो डेटर एक मिनट यह मैं हटा देता हूँ हाँ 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 डेटर बताओ कहां जाएगा डेटर मतलब होता है मुझे किसी से पैसे लेने है मुझे किसी से पैसे लेने है तो भाईया लेने है परस्नल अकाउंट है न यह भी आपका पर्सनल होता है ऐब करो सक्यां अकाउट पैसे लेने हैं घ agree यह वो अगंभी से लेने अचिंगे और पैसे देने यहे थे क्रेडिट पर्सनल अकाउट बेंशे क्रेडिट क्रेडिट पेज़े वाध है walking चाहसप पेज़े चलो पैफा डालता है जो मालिक जो बिदनफ में पैफा डालता है उसको मैं बोलता हूँ कैपिटल बोलता हूँ तो चलो मालिक ने किता पैफा डाला वन लैक फॉर्टी फाइफ तो वो कहा आएगा डेबिट में केडिट में या मैं हूँ बिद्नफ, मैं हूँ बिद्नफ, मेरे मालीक रमेश ने मुझे पैसे दिये, तो मुझे उसको पैसे वापिस Egypt देने ना, तो जब-जब कैपिटल आएगा, तो वो वो क्रेडिट ही होगा और capital का हमेशा balance credit ही होता है normally credit होता है negative में जब loss होगा तब होगा तो अगर कुछ नहीं लिखा हुआ capital balance 1,45,000 है तो वो credit में जाएगा क्यों क्योंकि मुझे मेरे माली को वो पैसा देना है capital क्या है माली का पैसा जब business में पढ़ावा है ठर्ण है दिफिवा nominal account और nominal में यह expense है तो खर्चा है पर चेज भी तो मेरा खर्चा है तो जो जो मेरे खर्चे होते हैं जो जो मेरे खर्चे होंगे वह debit होगा nominal account debit, credit income सिवधी शी बात है बता चुको होना क्रचा होगा करता हूं मैं क्रेडिट करता हूं और क्रेडिट करूंगा तो 9000 पर यहां पर जाएगा अब आपको क्या करना है आपको तो इसका टोटल करना है आपका सारे आइटम हो गए हाँ अगर आपका टोटल बराबर आ रहा है तो आपने इद्धम सही किया है टोटल करें 30 चलो मैं करता हूं 35 45 45 45 प्लस 53 50 मैं वह कैलकूटर लियाता हूं क्योंकि अगब बिना कैलकूटर करूंगा तो जल्दी पाजी में जाएगा चलो 10,000 प्लस 35,000 प्लस 8,000 प्लस 40,000 प्लस 70,000 प्लस 2,000 प्लस 7,000 प्लस 2,000 टोटल आ रहा है आपका 1,007,400 प्लस कितना आ रहा है 1,007,400 अगर मेरा केडिट का टोटल भी बराबर आया तो इसका मतलब है मैंने इद्धम ठीक किया है लो भाई इसका टोटल भी आ रहा है 1,007,400 दोनों का टोटल बराबर आ रहा है इसका मतलब है डेबिट का टोटल और केडिट का टोटल दोनों का इकोल है इसको मतलब है मैंने trial balance ही बनाया तो इसमें आपने क्या सीखा आपने क्या सीखा आपने simple सी बात सीखी कि जो real account होता है वो हमेशा debit में जाएगा personal account लेना है तो debit में देना है तो credit के अंदर जाएगा और nominal account खर्चा है जैसे rent है परचेव है तो वो debit में गया income है phase है तो वो credit में जाएगा capital हमेशा credit ही होता है यार मुझे उसको पैसा देना है अगर loss होगा तो negative होगा पर अभी तब मुझे पैसा देना है तो यहाँ पे bank balance personal है real personal है debit भी वह बता है credit भी बता है question में कुछ नहीं लिखा था तो मैं assume करूँगा कि मुझे bank से पैसा लेना है तो वो debit में आया और देखो मेरा tribalis match हो गया चलो एक question मैं आपके लिए homework देदू या आपके लिए करा हूँ चलो मैं homework नहीं देता है मैं आपको करवा देता हूँ जिसे आपको जो practice हो और हो जाए आपको practice हो जाए और हो जाए तो यह हो गया LF यह हो गया debit यह हो गया credit यह हो गया आपका particular ठीक है ना चलो मैं बेका बताओ land फटाफट बताओ land मेरा real account है हमेशा debit में जाएगा okay machine दी मेरा real account है हाँ sir machine दी मेरा real account है कितना जाएगा 3,000 रुपए हमेशा debit में जाएगा फर sales मेरी income है जो income होती है वो credit में होती है हमेशा तब offensive कितनी है? 2,10,000 नगे Okay, sir,1 minute Creditor, मुझे किसी को पैसा देना है किसी को पैसा देना है बीप जाई। ये भी मेरी देना है Credit में जाएगा Cash, cash या तो है या नहीं है Real account है ना तो आप सोचो ही मत Cash real account है It has to be debit balance Okay, okay Purchase, sir, पurchase जब मेरा खर्चा है ना, खर्चा हमेशा कहा जाता है, debit में जाता है, income कहा जाती है, credit में, debtor, बैंक में मेरा पैसा पड़ा है, अरे जब मेरा बैंक में पैसा पड़ा है, इसका मतलब है मेरा debit balance है, मुझे बैंक से पैसा लेना है, मुझे बैंक से पैसा लेना है, यह यह होता है जिससे मुझे पैसा लेना होता है 10 वजा रुपे उससे मुझे पैसा लेना है एक्रेडिट में जाएगा देना है ओके एक एडिट है ठीक है ना ओके और सेलरी अरे तो मेरा खर्चा है आप आख बंद करके उसको डेबिट में डाल दो ऑके फर मैंने डाल दिया चलो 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 फटा फट इसको तोटल करते हैं अगर हमने टोटल हमारी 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 ट्राइल बैलन मैंच हो गई है इसका मतलब है अभी तक तो हम सही जा रहे है तो ट्राइल बैलेस आपको बनाना आ गया अगर सिंपल कोशन दे रखाओ डैबिट कुछ नहीं लिखा हो तो फटावर रिपीट करता हूं परस्नल डैबिट भी हो सकता है कि डिट भी हो सकता है लेना है तो डैबिट देना है तो क्रेड़ेट लेना है डैबिट के डिट देना है तो क्रेड़ेट ओके रियल अकाउंट हमेशा डैबिट लेंड बिल्डिंग मशीन रिफर्चा हमेशा डैबिट और खर्चों में सेल्स इंकम है के डिट खर्चा रैंट ऐलरी डैबिट होता है ठीक है अब हम मूव करेंगे तो पार्ट प्रिपेर दाट राइल बंग मुझे जनरल बनाना है उसके बाद लेजर में पोस्त करना है और उसके बाद राइल बनाना है कितना सिंपल है देखते हैं न फर्फ अप्रेस दो हो जाते हैं इसको अमित ने बिदनाफ स्टार्ट किया कैश में 1 रुपे तो देखो जब अमि एरपास तो cash आया और Amit ने बिदनफ टार्ट किया तो Amit मालिक हुआ तो Amit Capital account cash है मेरा asset जब जब asset बढ़ता है तो debit होता है तो यह होगा debit और Amit मेरा capital है जब जब capital बढ़ता है तो वो credit मैं व्यूम कर रहा हूँ आपको general entry आती है नहीं आती है तो general entry मेरा 8 घंटे का one shot वीडियो वो पक्का देख लेना चलो तो यह क्या होगा credit होगा तो मेरी पहली entry क्या होगी मेरी पहली जब मेरी first अप्रेल को entry क्या होगी वन अप्रेल को entry होगी मेरे पास cash आया cash account debit to amid capital क्या मेरा मालिक है कितना रुपे cash लाया एक लाग रुपे लाया यह मैंने पहली entry कर ली यह मैंने पहली entry कर ली ओके चलो उसके बाद क्या किया cash deposited into the bank साट हजार रुपे मैंने cash bank में जमा करा है cash और bank दो item हो गए cash मेरा asset है यह भी मेरा asset है cash जब मैं bank में जमा कराता हूँ जब मैं cash bank में जमा कराता हूँ तो cash कम हो जाता है और जब जब asset asset कम होता है तो वो credit होता है bank भी तो मेरा asset है asset बढ़ेगा तो वो क्या हो जाएगा debit हो जाएगा तो entry क्या होगी फर entry होगी bank account debit करो हाफ सर और आपका cash गया कितने का फर 60,000 रुपे फर 60,000 रुपे ये कब की entry है फर 2 April की entry है 2 April तेज़ को entry है फर ये भी हो गई चलो उसके बाद ये हो गई ये हो गई तीसरी salary pay 2,000 रिंग cash and 5,000 वया check लो भाई मैंने salary pay की तो भाईया salary मैंने cash में pay की 2,000 रुपे और bank से मैंने pay की 5,000 रुपे total salary का खर्चा 7,000 रुपे ये मेरा expense है salary मेरा खर्चा है और जब जब खर्चा होता है जब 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 खर्चा होता है तो वो क्या होता है debit होता है वो क्या होता है debit और cash मेरा asset cash bank भी मेरा asset cash जा रहा है bank जा रहा है जब जब मेरा asset जाता है तो क्या होता है credit or credit भाई मैंने 2005 आके मैंने bank से pay की न तो मैंने entry क्या की क्या डेट पे है 6 अप्रेल को तो 6 अप्रेल को मैंने एंट्री की कि भाईया मेरा सेलरी का जो खर्चा हो गया वो हो गया टोटल 7 अजा जो मैंने कैश में पे की 2,000 रुपे और मैंने बैंक से पे की अपना चेक इशू किया 5,000 रुपे का पर बहुत simple है, ये भी हो गया, उसके बात 10 अपरेल को, purchase furniture of rupees 20,000 in cash, मैंने एक furniture खरीदा, जब-जब मैं furniture खरीदूंगा, furniture खरीदूंगा, मैंने कितने का लिया, furniture और मैंने cash लिया, तो जब furniture मेरा asset है, और ये मेरा, furniture मेरा asset है ना, हाँ सा मेरा asset है, और cash मेरा asset है, furniture खरीदा, furniture खरीदा, तो asset बड़ा, asset बड़ा, तो ये debit होगा, cash क्या है, फर cash मेरा जा रहा है, furniture खरीदा, तो मेरा asset माइनस हो रहा है, तो credit हो जाएगा, तो मेरा entry क्या होगी, फर क्या बात कर रहे हो, फर entry होगी, furniture debit, furniture account debit, okay, to cash, मैंने कितने का furniture लिया, फर मैंने BFJR का furniture लिया, कितने का लिया, BFJR का, BFJR का furniture लिया, तो BFJR के मैं entry करूँगा, और ये मैंने 10 April को entry कर लिया, ओके फर ये भी हो गया, फर 2 entry और कर लो, commission income receive via check, मुझे commission income मिली, मुझे क्या मिली, commission income मिली, जब मुझे income मिलती है, मुझे check से मिली, बैंक से मिली, फर मुझे check से मिली, तो bank account मेरा बढ़ जाएगा, और मेरी income आ जाएगी, ये तो आपको आता है ना, अब दितरफा तो कमिशन इंकम मेरी इंकम है और बैंक मेरा एसेट है इंकम जब बरती है तो केडिट होता है बने काल रहा है एसेट जा बरता है तो Souk मेरे इंकम कितनी की इंकम हुई है मेरी इंकम हुई है videos चार हजार की कितने की इंकम हुई है चार हजार की इंकम हुई है और डेट क्या है तो डेट है 14 अप्रेल ते इसको ठीक है ना हाव सब्सक्राइब बात समय में आ गई नेहा मेरी लाइबिलिटी क्यों है क्यों कि मुझे उसको पैसा पे करना है जब जब खर्चा होता है तो वह डेबिट होता है और नेहा क्या है मुझे नेहा को पे करना है तो लाइबिलिटी है तो वह क्या हो जब जब लाइबिलिटी बढ़ती है तो क्रेडिट तो मैंने क्या किया मैंने परचेस किया मैंने परचेस किया तो परचेस अकाउंट डैबिट परचेस अकाउंट डैबिट और मुझे नेहा को पे करना है मुझे नेहा को पे किता पे करना है सच छे हजार रुपे छे हजार रुपे और चे हजार रुपे और यह हो जाएगा 27 अपरेल तेज को अब मैंने क्या कर लिया मैंने यह जित्ती भी ट्रांडोशалась 1,2,3,4,5,6 इन सब की मैंने क्या कर लिया मैंने general entry कर ली देखो ना यह general entry कर ली 1,2,3,4,5,6 यह general entry कर ली general entry तो मैंने एक पूरा कर दिया उसने का कि general बना दो क्या बना दोगे लेजर बना दोगे चलो लेजर बना देते हैं यह लेजर का मैंने format दे रखा है पहले से आपको तो पहले मैं एक एक करके लेजर बनाऊंगा कैश और अमिद कैपिटल तो यह है मेरा कैश अकाउंट और यह है मेरा अमिद कैपिटल अकाउंट ठीक है ना चलो एके करके ledger बनाऊंगा cash account debit हो रहा है debit हो रहा है एक लाग से 1,4,23 को यहाँ पे debit हो रहा है cash account debit हो रहा है तो cash account के debit side में आ जाओ opposite में नाम क्या है to amid capital आपको ledger बनाना आता है ना अगर ledger बनाना नहीं आता है तो मैंने one shot video ledger का डाल रखा है देख दालो वो और एक्सपर्ट बन जाओ लेजर के अंदर मैं एक्सपर्ट हो तब लेजर आपको आता है एक्सपर्ट हो तब भी तो ट्रायल बैलनस में पहुचोंगे ना ओके आप सेमी फाइनल में कब पहुचते हो कोई भी मैच में आप नॉर्मल पहले मैच खेलतो तब सेमी फाइनल तब फाइनल में पहुचते हो ना तो यहां पर मैं एज्यूम कर रहा हूं कि आपको लेजर और जनरल एंट्री आता है तो कैश अकाउंट डेबिट हो जाएगा एक लाग से और अपोजिट में नाम लिखा अमित कैपिटल और अमित कैपिटल वो हो जाएगा आपका बाए कैश एक लाग रुपे एक लाग रुपे क्लियर है समन में आ गया हाथ समन में आ गया similarly bank account debit होगा 60 जासे cash account credit होगा 60 जासे तो पहले मैं क्या करो एक bank account भी बना दूँ क्या चलो यह मेरा बन गया bank account ठीक है ना bank account ओके bank account ओके अब क्या लिखा हुआ है bank account debit हो रहा है दो चार को ठीक है भाईया दो चार 23 को debit हो रहा है opposite में नाम है cash और 60 जासे debit हो रहा है ओके और cash हो रहा है credit चलो भी cash credit करो कब हो रहा है credit फर cash हो रहा है आपका 2 अप्रेल को 2 अप्रेल को credit हो रहा है तो यहाँ पे लिखेंगे buy bank कितने का amount फर 60,000 रुपे कितने का 60,000 कैसे भाई अरे भाईया 60,000 पे cash credit हो था cash credit site में जाओ opposite site में नाम लिखा हो है bank तो आपने यहाँ पे bank लिख दिया similarly यहाँ पे bank debit हो रहा है bank debit हो रहा है 2 अप्रेल को और 2 cash आएगा 60,000 रुपे ठीक है हाँ समद में आ गया फिस salary का है salary का भी account बना है 7,000 रुपे चलो भी salary का भी account बना दो यह बना है salary salary वो एक में salary account salary account क्या लिखा हो है salary account debit हो रहा है 6 अप्रेल को 2 cash 2 bank हो रहा है तो salary को debit करो 6 अप्रेल को 2 cash और 2 bank simple भी बात है cash में 2,000 रुपे और यहाँ पे यहाँ पे कितना 5,000 रुपे यह भी आपका 6,4 ओके 6,4 salary account debit हो रहा है ना तो salary account के debit cash और bank आपने एंट्री कर ली अब cash में भी तो एंट्री करो cash में एंट्री होगी 2,000 रुपे ओके तो यहाँ पे अरे कहां गया हाँ buy salary salary अब 6 अप्रेल 23 को कितना 2,000 रुपे और bank में क्या एंट्री होगी so bank में होगी 6 अप्रेल 23 को buy salary यह credit क्यों हो रहा है bank लिखा हो आए ना भाया लिखा हो है ना bank credit हो रहा है debit five में salary नाम आ रहा है 6 अप्रेल को यह भी हो गई उसके बाद आप entry और क्या है यह तीन entry और रहा है furniture debit किया cash को credit किया चलो furniture account भी बना दो यह आपने बनाया furniture account यह आपने अप्रेल को मैंने furniture लिया cash लिया bank से लिया cash में लिया लिया बी फजार रुपे तो बी फजार रुपे का मैंने furniture लिया furniture account debit और similarly यहाँ पे cash debit कर लो buy furniture कितने का लिया फ़र बी फजार रुपे का 10 अप्रेल की entry हो गई ठीक है ना समझ में आ गया बी फजार फे आपने entry कर लिया furniture debit कर लिया furniture debit का गया बी फजार से और cash credit कर लिया आपने बी फजार फे 10 अप्रेल को यह भी entry हो गई bank account debit to commission income चलो एक bank account debit करो bank account को debit करो to commission income यह 14 को है ओके कितना मिला 4,000 रुपे 4,000 रुपे मिला ना कितना मिला 4,000 रुपे बैंक अकाउंट debit कमिशन और commission income का भी तो account create करो हाँ sir कर तो रहे है sir आप इतना भाग क्यों रहे हो अरे मैं भाग नहीं रहा हूं मुझे पता है आप लेजर देख चुके हो तो commission income का credit हो रहा है तो यहाँ पे 14,4 23 को by bank में पा कितना रुपे आया 4,000 रुपीज आया 4,000 रुपीज आया 4,000 रुपीज क्लियर है लिखा वाई ना भाई 4,000 रुपीज 4,000 रुपीज मेंना commission income आया by bank फोट है अब सवार एक और entry कर लो ना लगे हाँ तो purchase account debit to Neha चलो दो account और create करेंगे हम create करेंगे एक तो करेंगे purchase account okay purchase account okay और एक Neha account मैंने 27 तारीक को 27 तारीक को मैंने Neha से purchase किया कितने purchase किया मैंने 6,000 का purchase किया तख purchase account debit हो रहा है 6,000 से तो 6,000 से debit होगा और Neha को मैं उसी time debit credit करूँँगा 23 को by purchase save account ठीक है ना मैं assume कर रहा हूँ आपको ledger आ रहा है ठीक है लेजर आने के लिए तब भी मैं trial balance में आप बहुत सकते हो तो ledger का मेरा one shot of video देख लेना search करो ledger account आपको मिल जाएगा YouTube पर फर सारी entry होगी every every entry होगी पच्छे को debit किया निया को credit कर दिया अब मुझे क्या करना है फर मेरा दोनों step हो गए एक मैंने general भी बना दिया लेजर भी बना दिया अब trial balance बनाना है अब क्या रखाव है कुछ भी नहीं रखाव आप trial balance बना दो trial balance कैसे बनेगा देखो trial balance बनाने के लिए आपको पहले format बनाना पड़ेगा यह रहा आपका trial balance यह रहा आपका debit यह रहा आपका credit यह रहा आपका LF और यह रहा आपका particular particular खतम ओके चलो start करें या नहीं करें रहने देख्या अरे करते न यहां देखो न चलो क्या लिखा हुआ है आपने कौन-कौन से लेजर बनाया आपने कैश और gepिटल चलो जो आपको याद है लिखो cash बनाया अमिट कैपिटल बनाया फिर आपने बेंक बनाया फिर आपने فैलरी अका warrant बनाया और कहुँसा बनाया बैंक को सेलरी अका performsion और आपने तनीचर furniture account बनाया आपने commission income account बनाया आपने purchase account बनाया और आपने नेहा account बनाया ठीक है ना नेहा account नेहा account ठीक है चलो ये हो गया चलो अब हमें क्या करना है trial balance बनाना है कित्ती simple सी बात है पहले हम सारे account गया करेंगे balance करेंगे चलो cash account को बैलस करो ये ना एक लाख रुपे ये एक लाख रुपे है ऊके चलो क्या होगा केश का डेबिट में आ तो buy balance carried down 30 April को मेरा balance है 18,000 मेरा balance है ओके चलो पहले मैं balance दिख दू अमित का balance कहाँ पे आ रहा है यहाँ पे आएगा 2 balance carried down 1,00,000 रुपे ये भी कब आएगा 13,4,23 को आएगा similarly bank का balance क्या आएगा 64,64 minus 5,59 तो 59,000 60,64,59,000 तो buy balance balance कहाँ पे आता है हमेशा balance हमेशा वहाँ आता है जहाँ पे कम होता है और ये debit balance है credit balance नहीं है salary account तो 60,000 रुपे तो buy balance carried down तो आपने कहा था salary account या nominal account वो कभी balance नहीं करते हैं हाँ मैंने कहा था पर वो साल के अंत में balance नहीं करते हैं month के अंत पे तो करते हैं salary account वन्डिशर account आपका 34,23 को buy balance कितना आ रहा है सब बीफ अजार रुपे similarly commission income का two balance carried down 4000 रुपे ये कब आ रहा है 34 को आ रहा है उसके बाद इसका balance क्या रहा है buy balance carried down मैं तो सिर्फ दोनों को debit credit को इकवर कर रहा हूं और कुछ नहीं कर रहा और कुछ नहीं कर रहा है और इसका बैलेंस कितना आ रहा है टू बैलेंस केरी डाउन चेह हजार रुपे तीस अप्रेल को ठीक है ना अब आपको कुछ करना ही नहीं क्या करना है आपको तो सुर्फ बैलेंस डिखना है कैश का बैले है credit है एक मिनट debit है credit है credit है credit हुआ नहीं debit हुआ debit एक लाख है credit 88 वरी कितने है 80 82,000 है तो 18,000 आपका debit balance हुआ यह debit balance इस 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 debit balance तो मेरा cash का जो balance आएगा वो यहाँ पर 18,000 रुपीज आएगा similarly amid capital का जो balance है वो debit में आ रहा है पर वो credit ज्यादा इस इसने debit में आया तो यह मेरा यह मेरा credit balance है तो एक लाख रुपे मुझे Amit को एक लाख रुपे देने हैं Amit को एक लाख रुपे देने हैं dre world Closing balance जा आएगा उसका opposite होता है balance. Okay चलो अब और देख लेते हैं फ़र cash हो गया अब तो गया bank bank का balance credit में आ रहा है मतलब यह debit balance है 59,000 तो 59,000 आप लिख दो यहाँ पर 59,000 और उसके बाद आपका आ रहा है salary account आपका कितना आ रहा है salary एक में बैंक तो यह आ गया बैंक आ गया यह आ गया यह आ रहा है इसलिए credit में आ रहा है तो ध्यान रखना balance जो आपे closing balance आएगा उसका opposite हमेशा होता है क्योंकि simple सा logic है closing balance जहां पे क्यों आ रहा है because यह जादा है इसलिए वाप आ रहा है commission income 4000 रुपे credit में है तो 4000 रुपे आपका income में आएगा तो आपका income में आएगा 4000 रुपे 4000 रुपीज और purchase कितना है पर purchase का balance debit में आएगा 6000 रुपे क्योंकि क्योंकि वो credit में आ रहा है तो वो debit balance हुआ और नया का debit में आ रहा है तो इसका मदब है credit balance हुआ आपका 6000 रुपे ठीक है ना अब आप एक बाद चेक करो आपका जो total है अगर आपका balance अगर आपका trial balance लो भाईया हमारा trial balance क्या हो गया टैली हो गया debit का total हो गया clear है तो ध्यान रखना हमने क्या किया पहले हमने सबसे पहले लेजर हमने जेनल पोस्टिंग की फिर उसके पाद लेजर का balance निकाला यह जो 18 केडिट में आ रहा है यह actually debit balance है next year opening में debit में जाएगा और यह credit balance है और मैंने सिर्फ उनको balance लिख दिया अब मुझे कोई भी पूछेगा तो यह मेरा balance है ओके एक और question करें question में दिया हुआ है from the following prepare trial balance मुझे सिर्फ यह question में चार account दे रखें trial balance लो भाई एक दो step को किये वे हैं हमको तो क्या करना है यह तो free के marks है क्या है free के marks हैं भाई साब free के marks है LF debit credit और आपका particular ठीक है ना particular क्या लिखा हुआ है cash का balance चलो cash कितने account है यह देख लो cash capital purchase cash capital परचे और चार account है ठीक है ना चलो cash का क्या है book में क्या लिखा हुआ है 10,000 15,000 3,000 और बाई परचेव 1000 एक मेंट रुको चलो 10,000 opening है और bank भी है भाईया bank भी है ठीक है ना bank भी है हाँ चलो तो cash का 10,000 opening आ रहा है यहां पे कुछ भी नहीं है तो मैं 30 अप्रेल को 30 अप्रेल को निकालूंगा by balance कितना आ रहा है 10,000 रुपे cash का 10,000 debit में 10,000 है credit में कुछ नहीं है bank में debit में 15 प्लस 3,000 अठरा है credit में 1 है 18-1,000 17,000 तो यहां पे आ जाएगा 17,000 similarly capital account यह 25 है तो closing balance भी same ही रहेगा two balance carried down similarly purchase buy balance carried down कितना का फर आपका 1000 रुपे similarly sales का two balance carried down 3000 रुपे अब मुझे बताओ cash का balance का पे आ रहा है credit में आ रहा है debit जाद है तब भी तो credit में आ रहा है capital का balance आ रहा है 25,000 रूपए केड़िट में आ रहा है और केडिट debit में आ रहा है तो मतब रताब केड़िट बैलेंस हुआ थो 55,000 रूपए 55,000 रूपए कीविलरली परचेव का balance debit केड़िट में रहा रहा तो डेपट-बैलेंस है और बट औवियस पॉमन सेंस है कि पर्चेस हमेशन डेबिट ही होगा और सेल्स कितना है आपका 3,000 रुपे है और वो आपका केडिट बैलेंस है क्योंकि आपका बैलेंस जहां पर आ रहा है डेबिट में आ रहा है तो मतब केडिट है अब आपका चेक कर लो अगर आपने ये टोटल सही किया है तो 10,000 प्लस 1000 प्लस 17,000 इस इकल टू 28,000 चलो और इसका टोटल में 25 प्लस 28,000 बले बले मेरा कोशन सही हो गया बात समर्ण में आ रही है कितना सिंपल है ट्राइबलेंस कुछ पॉब्लम ही नहीं है ऑक चलो यहां तक समर्ण में आ गया है लेजर शे मैंने ट्राइबलेंस भी बना दिया बहुत यह accountant कितना जाद आग उसने गलत बना है देखो from the following trial balance प्रिपे बाई अन एक्स्पीरेंस अकाउंटेंड ने कोई डिग्री विग्री ली नहीं थी 11-12 खतम की ठीक से पढ़ा ही नहीं concept पढ़ा नहीं ठीक से और fundamental पढ़े नहीं और उसने trial balance बना दी ओके and you are required to correct it and prepare a trial balance account funda का student आया और बोला चलो मैं बनाता हूं इसको अदम सही उसने तो गलत बना दी account नहीं ने अरे आप account funda का student हो अच्छा लगा तो लाइक करो subscribe क्यों नहीं करते हो आपको account तो awesome बनाने की जिम्मेदारी मेरी आप subscribe करो like करो जिसे YouTube ज्यादा से ज्यादा लोगों को दिखाए बाकी आपकी मर्जी चलो cash यह ने को क्या लिखा हूँ है भाई साब ने cash को credit में जाल दिया है cash तो real account है cash का तो कभी भी credit balance नहीं हो सकता चलो भई यह कैसा base of accountant है पता नहीं उसने क्या पड़ा है समझ में नहीं आ रहा चलो भईया बनाओ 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 चलो particular हम तो इद्दम सही बनाएंगे because हम है हम कौन है हम account funda के student है और account funda student की एक खास बात तो सब हम लोग जानते है कि वह कभी भी fundamental को छोड़ते नहीं है हमेशा fundamental को पकड़ के रखते है हमें प्ता है हमें पता है जो cash है वो कभी भी credit में आई नहीं सकता यह गळत बनाया accounting ने cash को credit में लिख दिया औरे बाबा cash credit में आई नहीं सकता या तो cash है या नहीं है मैं आपको बता चुका हूँ cash एक real account है और real account है कभी भी debit credit balance नहीं हो सकता तो cash तो credit में आई नहीं सकता हमेशा debit में ही होगा तो यह उसने गलत कर दिया तो चलो हम ठीक कर लेते हैं न तो cash को हम credit debit में लिख देते हैं 40,000 गैं यह हो गया vehicle vehicle उसने ठीक किया वहिकल रियल account है यह यह account है तो भाईया debit का debit में रहेगा वहिकल केडिट में आई नहीं सकता कभी भी तो उसने यह ठीक किया similarly purchase purchase तो खर्चा अकाउट है और खर्चा तो हमेशा debit होता है खर्चा तो हमेशा debit होता है, तो purchase credit में कैसे आ रहा है, बेशकूफ है, तो 4,000 रुपे जो purchase है ना, वो मेरा debit में आना चाहिए, हमेशा ध्यान रखना कि purchase जो होता है, वो खर्चा होता है, खर्चा हमेशा debit में आता है, तो उसने ये गलती कर ली, sales, 10,000 रुपे credit, sales तो मेरी income है और income हमेशा credit होती है, ओहो, तो इसने ठीक किया, चलो ठीक किया, फर इसने सब गलत नहीं किया, नहीं भाईया, कुछ कुछ तुक्का लग जाता है ना, आप भी तो MCQs करते हो, आता नहीं कोशन तो सब AAA कर लेते हो, कुछ तुक्का लग जाए, बस तुक्का वुक्का नही हमेशा debit होगा, तो परचेव return हमेशा credit होगा, जनरल एंटरी में बताया था ना, परचेव return हमेशा credit ही होता है, परचेव खर्चा, परचेव return खर्चा कम होने की बात हो रही है, तो हमेशा जनरल एंटरी में ध्यान लगए, परचेव हमेशा debit करते हैं, तो परचेव return हमेश क्रेडिट ही होगा हमेशा क्रेडिट होगा तो ये भी उसने गलत कर दिया ये भी गलत कर दिया गलत कर दिया पर्चेज return कितना होगा हमेशा credit होगा वर क्यों आपको कैसे पता देखो ना यार पर चरट वहलों कर्ट होता है खर्चा मुझे बाथ होता है है आपको याद फ़्लास्म कर्चा है हुआ हमेशा debit होता है फ़लों की बात होती है तो यिज उसका केडिट होता है तो उसका बैलेंस दो होगा हमेशा केडिट के अंदर ही जाएगा ओके ये भी गलती कर लिए सेल्स रिटर्ण सेल्स होती है हमेशा इंकम तो सेल्स रिटर्ण हो गया मेरा खर्चा या मेरी इंकम कम हो गई तो सेल्स रिटर्ण के तो हमेशा होती है क्रेडिट कितना खर्याब उसने किया यह भी उसने खराब कर लिया तो 4,000 रुपीज क्रेडिट में होगा फर क्यों अरे भाई फर सेल्स हमेशा क्रेडिट होती है यह क्रेडिट होती है तो सेल्स रिटर्न क्या होगी हमेशा देडिट होगी परचेव debit होता है परचेव return credit होता है आपको जनल एंटी का रूर पता ना परचेव हमेशा debit होता है तो credit में गया sales credit में गया परचेव return नमेशा debit में जाएगा तोटल ही मैच नहीं कर रहा एक गुमा फिरा के उसने इतना गंदा काम किया है पर हमें क्या मतलब है हम थीक कर देंगे debtor debtor 50,000 बाइसाब ने कुछ तो सही किया debtor मतलब मुझे किसी से पैसे लेने हैं लेने किसी पैसे हमेशा debit होगा debit होगा debtor मुझे किसी पैसे देने हैं रम भाइसाब debit में कैसे आगया hora जिनकी को पैसे देने है credit पैसे लेने हैं तो debit गलत कर लिया capital क्या लिखा capital क्या लिखा 70,000 रुपे capital सही लिखा capital का balance हमेशा credit balance ही होता है आपको पता है capital का अगर balance होगा तो वो credit जब तक question में अलग से कोई बात नहीं लिखी हो तो capital will always be a credit balance जहां रखना मुझे मालिक को पैसे देने है उसके बाद drawing drawing मतलब मुझे मालिक से पैसे लेने है drawing क्या है आपको बता चुका हूँ drawing मतलब मुझे मालिक से पैसे लेने है what is drawing मेरा कुई खुद का पैसा मेरी business का पैसा मालिक लेके चला गया owner लेके चला गया तो मैं owner से पैसे वापिस लूँगा और उसको मैं क्या करूँगा तो मैं मालिक से पैसे लूगा डेबिट में आयेगा तो उसने वो ठीक किया ठीक किया ठीक किया कुछ ठीक की quantity किये discount received, मुझे बाता हो मुझे कोई discount देगा तो मेरे लिए income है या मेरे लिए खर्चा है discount received लिखाओ है discount received लिखाओ है received, sir एक मिनट sir discount discount received, sir मुझे किसी ने discount दिया तो मेरे लिए income हो गई है मेरे लिए income हो गई है मुझे Amazon वाला discount देंगे मेरे लिए income मुझे कोई भी discount देगा मेरे लिए income Sir income हो गई आपकी हाँ तो income तो Sir credit में जाती है All expense are debited All income All income जो होती है वो credit होती है तो discount received है वो तो आपकी income होई न हाँ तो वो आपकी हमेशा जो income होती है वो तो हमेशा आपकी credit पर जाती है Sir discount आपको मिला आपका खर्चा हुआ ना खर्चा की हुआ मुझे मिला भाई तो मेरे लिए income है या तो खर्चा कम मानो या आप income मानो एक ही बात है तो मेरी income है तो discount पूसी भाई साब ने 2000 पर यहाँ पर लिख दिया इस प्रिभी क्या आठ़ंचा की शिर्मिलरी मैं खर्चा अ खर्चा हमेशा ऐठ़या होता है उसने यहां पर कैसे लिख दिया इंवेंटरी मतलब होता है stock, मतलब मेरा real account है inventory क्या होता है it is a real account inventory is a real account मतलब वो मेरा account है, या तो वो है या नहीं है, what is inventory? मेरी दुकान पर जो माल पढ़ा वो inventory मेरी अगर pen की दुकान है और pen की दुकान में मेरे पर 100 pen मैंने बना है असी बिग गए, बीफ अभी दुकान पर पढ़े है वो inventory, stock inventory तो मेरी दुकान पर या तो माल पढ़े है या जीरो है, negative कैसा हो सकता है तो inventory real account है inventory कौन सा account है यह real account है और जो real account होता है, उसका हमेशा balance debit में होता है तो जो inventory है वो में हमेशा debit में आएगा या तो है, या नहीं है ऐसा कभी नहीं होगा कि inventory है ही नहीं यह अवरी, negative में है inventory हमेशा यहाँ जाएगी bank से loan लिया तो जब मैं bank से loan दूँगा तो मुझे bank को पैफा देना पड़ेगा न 10,000 रुपे हाँ, पैसा देना पड़ेगा 10,000 रुपे तो मेरे लिए liability है और जब जब liability होती है liability create होती है तो भाईया मेरा हमेशा credit मुझे bank को पैसा देना है तो जब मुझे किसी को पैसा देना होता है तो भाईया मेरा account कहा जाएगा मेरा liability में जाएगा कितना पैसा देना है bank loan 1200 रुपे 1200 रुपे मुझे bank को पैसा देना है 1200 रुपे समझ में आया हाँ, समझ में आया interest on bank loan अब बताओ ये बड़ा problem आ गया interest on bank loan bank loan तो आपको 12,000 रुपे 10,000 रुपे 10,000 रुपे है 10,000 रुपे मैंने bank लिया interest on bank loan अब बताओ ये कहाँ जाएगा कौन बताएगा मुझे कौन हुश्यार बंदा बताएगा कि भाईया interest on bank loan कहाँ जाएगा मैंने bank से loan लिया तो वो तो मुझे bank को pay करना है दफजा रुपे अच्छा, एक बात बताओ interest है, जो मेरा interest तो मेरा खर्चा है, अगर मैं bank से loan ले रहा हूँ, तो मैं असको interest दूँगा या मैं अससे लूँगा, अरे मैं दूँगा ना मुझे वो bank पैसा दे रही हो धार तो मैं असको interest दूँगा, तो मेरे लिए खर्चा है, और जो खर्चा होता है वो expense में चाता है, तो interest on bank loan मेरा खर्चा है, और खर्चा हमेशा debit होता है खर्चा हमेशा debit होता है, बात समय में आई हो कि मेरा ये खर्चा है, this is interest है, मेरा खर्चा है, तो मैंने bank से loan लिया और मुझे interest है, मैंने interest खर्चा पे कर दिया पे कर दिया मैंने, 1200 फ़्वाइबिट कर दिया तो डेबिट कर दिया तो डेबिट का जो टोटल एक्वल होना रहेगा कौन अकाउंट फंडा का स्टूडेंट है और कौन नहीं है टोटल आ रहा है आपका 134,000 हमेरी इजद बचा लो बगवान 10,000-2,000 ऐसे नहीं हो अकाउंट फंडा की इंसर्ट हो जाए चलो देखते हैं लो बई इजद बचाली बगवान ने 134 ही आ रहा है अरे अकाउंट फंडा सूडेंट हो फंडा मेंटल स्ट्रॉंग ही रहेगा लाइक सब्सक्राइब करो करना इसी बात पे चलो भूल जाते हो आप लाइक करना देख ले तो लाइक करना भूल जाते हो और कमेंट में लिखते हो अच्छा लेक्षर अच्छा लेक्षर है पर लाइक करना भूल जाते हो सब्सक्राइब भी करना भूल जाते हैं बहुत बच्चे कर लो यार आपकी म account ये सारे मेरे जैसे ये काये कौन सा है कुई है क्या Bencly Ray account hired me क्सरा रहे हैं और खर्चा हमेशा debit होता है तो ब कंडित होता है तो परेजाने खर्चा है वा क केडिट में क्यों ले लिया हम बैसे दो बम यह अप्लाई किया और हमारा कोशन हो गया और हमने यह ठीक कर दिया और हमने उसको वावाव लूट ले अपने बॉस से ओके चलो अब यह भी हो गया चलो यह काम करें और कुछ कोशन नहीं सर आप अभी क्या भी कर रहा हो पिपे दो ट्राइल बैने पर पिपे बनाया यह डैबिट यह क्रेडिट यह एलस ठीक है ना हाँ यह ट्राइल बैलेंस बनाया क्या बनाया कैश कैश का हमेशा बैलेंस डैबिटी होता है तो हमेशा केडिट में आई नहीं सकता वहिकल का हमेशा बैलेंस डैबिटी होगा वह वह रियल अकाउंट है तो इट विल always be debited capital it can be credited हमेशा credit balance होगा अगर question silent है तो 60,000 रुपे और sales for sales मेरी income है तो 40,000 रुपे income हमेशा credit होती है ओके तो total कितना आजाएगा एक लाख रुपे और एक लाख एक लाख रुपे ठीके ना answer सही आ गए ओके होपफुली आप लोगों ने सही किया हो चलो अब आपने यह तो कर लिया अब मैं बढ़ूंगा missing figure trial balance में कैसे find करें अगर trial balance में missing figure दे रखी हो तो हम क्या करेंगे so let's start with the missing figure in a trial balance so let's do a missing figure question क्या लिखा हुआ है prepare a trial balance from the following information and find out the capital account balance आपको इससे trial balance बनाना है और आपको जो capital account का जो balance है वो निकालना है अरे कितना simple है आपको तो क्या करना है आपको trial balance बनाना आता है credit है okay trial balance चलो बाइट क्या है trial balance बनाओ land आपको पता है land एक कौन सा asset है real account है always debit balance तो कितना हो जाएगा 90,000 यहाँ पे जाएगा उके उसके बाद क्या है machinery sales मैं सब पहले लिख देता हूं machinery sales पहले में लिख देता हूं machinery sales creditor ओके cash ओके purchase bank balance डेटर और क्या लिखा हुआ है capital or salary expense capital or salary expense ठीके न हाँ चलो ओके चलो अब हमें क्या करना है debit करना है land का मैं लिख चुका हूं machinery but obvious always always debit real account debit रहेगा ठीक है न साथ हजा ओके सिमिलर्ली सेज्स हमेशा credit होगा क्योंकि sales मेरी हमेशा credit ही होती है अरे अकाउंट करता हूं ना debit account है यह credit होता है income हो गई income हमेशा क्या होती है credit होती है credit मुझे पैसे किसी को देने है जब मुझे पैसे किसी को देने होते हैं तो credit balance होता है cash या तो है या नहीं है या तो cash है या नहीं है ओके तो वह हमेशा debit होगा कभी भी negative में नहीं हो सकता है real account है यह real है purchase खर्चा account है purchase कौन सा account है खर्चा account है और खर्चा हमेशा debit होता है जब मैं purchase debit करता हो ना हमेशा तो purchase हमेशा खर्च अकाउंट है, बैंक में पैसा पड़ा है, मतलब वो asset account है, या तो वो है, या फिर नहीं है, मुझे बैंक से पैसा लेना है, 20,000 रुपे, तो बैंक balance हमेशा क्या होगा, आपका debit में आएगा, अगर मेरा balance पड़ा हुआ है, तो, okay, similarly debtor, 70,000, debtor हो गया, और debtor को क्या होता है, जिससे मुझे पैसे लेने होते हैं, who is debtor, debtor वो होता है, जिससे मुझे पैसे लेने होते हैं, debit में जाएगा, debit में जाएगा, capital question में दे नहीं लगा, वो जी तो निकालना है, salary, 80,000 खर्चा है, भाई साब, salary आपका खर्चा है, तो हमेशा debit ही होगा, all expense debit, all income credit, all real account debit, और personal account है, तो लेना है, तो debit देना है, तो credit, चलो भाईया, अब आपको क्या करना है, आपको तो टोटल निकालना है, टोटल निकालो, चलो देखते हैं, टोटल, 90,000 प्लस 70000, प्लस 1 чис00, प्लस 50,000, प्लस 20,000, प्लस 70,000, प्लस 80000, तो टोटल आ रहा है, आपका 5 $10000, और आपको पता है, टॉटल हमेशा equal होता है, मुझे यह balance निकालना है, मुझे यह वाला balance निकालना है, कैसे निकालूंगा, ट्राइल बैलन्स का टोटल हमेशा equal आएगा, तो इसका मतलब है, debit और career का total equal आना चाहिए, तो यहाँ पर 80 plus 70 है, तो 530 मैं से 80 minus कर लो, 70 minus कर लो, 3,80,000 रुपे, तो यह जो answer हो गया यह जो answer हो गया, यह हो गया आपका 3,80,000 यह balancing figure आ रहे है, यह आपकी balancing figure आ रहे है, बात समद में आई, capital का balance यहाँ आएगा, यहाँ आएगा, but obvious capital का balance हमेशा credit में आता है question silent हो तो, यहाँ पर मुझे debit का total दे रखा है, credit का total दे रखा है, तो मैंने देखा मेरा कम किदर आ रहा है, मेरा कम यहाँ पर बनाना है तो मैं क्या करूँगा suspense account कैसे होता है देखो मैं आपको बताता हूं देखो prepare a trial balance from the following information and tell us the suspense account balance कभी कभी क्या होता है देखो होता है मैं आपको real life बताता हूं अभी तक तो आपको ना गर bookish knowledge है रियल क्या होता है देखो जैसे मालों मैं एक company का account 10-2 ठीक है ना आपको पता है सब accounts close करने होता है 31st March को फिर मुझे फॉन आया auditor का फॉन आया कि भाईया हम और 31st March हो जाते हैं तो वह 15-20 जिनमे accounts बनाने में लगते हैं लेट्स मुझे एक महिना मुझे गॉर्मेंट को रिपोर्ट सब्मिट करनी है मुझे 31 मही तक गॉर्मेंट को यह trial balance देना है गॉर्मेंट हो ना income tax वाले को यह trial balance देना है 31 मही तक अब है ना मेरे सारे मेरी बहुत बड़ी company है मेरे सारे account लगे वे ट्राइल बैलेंस बनाने में अब हुआ क्या है यह trial balance जो बनाना वह एक problem आ गई क्या problem आ गई वह trial balance मैच नहीं कर रहा क्या नहीं कर रहा मतलब मेरा debit और credit का जो total है वह मैच नहीं कर रहा है अब क्या करे त मैंने सब accountant को बोला trial balance बनाओ 31 में आ रहा है जल्दी करो income tax वाले को देना है क्या कर रहे हो सब accountant बनाने में लग दे उन्होंने trial balance भी बना दिया इसका अब trial balance बनाया तो देखा औरे बाबा ट्राइल बैलेंस मैच ही नहीं हो रहा मैच ही नहीं हो रहा मैच करो चलो एक काम कर एले ठीक है ना अपको पता है वह कल क्या होता है रियल अकांट होता है हमेशा debit में ही जाएगा हमेशा debit में जायेगा रेंटल रेंटल खर्चा है और हमेशा रेंटल होता है हों हमेशा काहा जाता है debit में और explorer debited給 multiply को मशीनरी अकाउंट मेरा मेरा क्या है to real account है तो मशीनरी भी हमेशा debate ही होता है okey sales account and canaouse in cash inqm वैं- तो यह हमेशा क्रेडिट ही होगी हमेशाव क्रेडिट ही होगीVokv d attachment articles उसके बाद क्या लिखा हुआ है आपका कितना हो जाएगा आपका बीफ हजार रुपे मेरा हमेशा खर्चा हमेशा हमेशा डेबिट होता है semi laughing dat date मुझे पैसे लेने है तो मैंने 80,000 रुपी मुझे उससे पैसे लेने है डेबिट में ही आएगा बैंक में पैसा पड़ा है इसका मतलब मुझे बैंक से पैसे लेने हैं तो वह हमेशे डेबिट बैलेंस ही होगा तो बीफ हजार रुपे उसके बाद आपको capital मुझे अगर question में मुझे माली को पैसे देने है और जब मुझे किसी को माली को पैसे देने होते है तो मैं यहां पर लिखूँगा 2,50,000 रुपे मुझे उसको पैसे देने है बाई 2,50,000 रुपे यह भी हो गया माली को पैसे देने तो credit में जाएगा salary salary हमेशा debit होती है salary हमेशा क्या होती है debit होती है मेरा खर्चा account है तो साथ जार रुपे अब हुआ का यह तो मैंने बना दिया एक दो तीन चार पांच छह साथ आट नो दस ग्यारा यह देख लेता हूँ content ने यह trial balance बना दिया अब इसका इब है टोटल करते हैं इसका टोटल आ रहा है 90,000 आपको दिख रहा है यह तोरह चोटा कर रूप ठीक है ना 90,000 प्लस 40,000 एक लाख रुपे प्लस 20,000 प्लस 80,000 प्लस 20,000 प्लस 60,000 रुको टोटल आ रहा है इसका रहा है चार लाख बीफ हजाद रुपे ठीक है ना और इसका टोटल कितना रहा है एक लाख नबे अजार प्लस दस अजार प्लस दो लाख पचाफ अजार लो भई, इसका total आ रहा है 4,50,000 रुपे ठीक है न? इसका total आ रहा है 4,20,000 इसका credit का total आ रहा है 4,50,000 मैं हूँ company का मालिक मैंने accountant को का औरे क्या करते हो गलत बनाया तुम लोग बने ट्राइल बैलेंस, डेबिट का टोटल चार लाग बीफ, केडिट का टोटल चार लाग पचास, गलत बनाया, सभी करो इसको, अब अब अकाउंटेंट लग गए, सभी करने में, उरे सभी करो, उरे दिन निकल रहा है, 31 में आ गई 31 में आ गई मुझे income tax वाले को file देनी है मुझे देनी है file कि यह मेरा trial balance है date निकली जा रही है date मैं miss नहीं कर सकता अब मैं क्या करूं अकाउंटेंट वा गलती मिली नियुकोगी कहां गल्ती कि है गल्ती 50 अवसफ वक्ति में आपको रेक्टिफिकेशन ऐरर में बताऊंगा अब अकाउंटेंट वह गल्ती नहीं मिल रही है आपने यहां पे तो सही बनाया पर क्या पता से एक लाग 90 की जगा कोई जादा आमांट हो या फिए मशीन डी 40 की जगा सत्तर हो हमें नहीं पता कि ये फिगर सही है गलत है हमें तो कोशन में ये फिगर दे रखिया और हमने इसकी टाइल बैलेंस बना दिये पर हमें question में ये नहीं पता अब हमें time में बला दी पर हमारा match नहीं हो रहा, accountant भी match नहीं कर पा है तो मैंने का एक काम करो यार income tax वाले को देना तो ये जरूरी है तो अब एक काम करते है income tax वाले को बोल देंगे कि हमें गलती नहीं मिल रही है एक छोटी सी गलती है, हमें नहीं मिल रही है और हम उसको suspense account में ले जाएंगे वो हम गलती जैसी हमें time मिलेगा आज 31 मही है हम उसको 15 June, 10 June, 5 June या अगले 2 में, 2-3 महीने में उसको डून्ड लेंगे और auditor को मैं बोल दूँगा जो बेरी कंपनी में आएगा, मैं बोलूँगा देखो, हमसे वो गलती नहीं मिल रही आपको भी नहीं, auditor ने भी डून ली गलती उसको भी नहीं मिल रही अब वो बोल रहे है हमें तो time चाहिए 31 मही है, government को जमा करना है तो auditor बोलेगा, अभी एक काम करो हमें अपने time तो है नहीं 31 में आगया, हमें government को जमा करना है एक काम करो, तुम तो जो difference है ना, वो suspense account में डाल दो, difference जो है वो कहाँ डाल दो, suspense account के अंदर डाल दो, तो देखो यहाँ 4,50,000 आ रहा है, यहाँ 4,20,000 आ रहा है, इसका मतलब है कि मेरा debit side कम आ रहा है debit side मेरा कम आ रहा है तो debit side में मैं एक account खोलूँगा suspense account suspense account मतलब है कि अभी तक suspense है कि गलती कहा है तो मैं काम करूँगा, debit का total 4,20,000 इसका total 4,50,000 दोनों को match करने के लिए अभी तो मैं income tax को क्या करूँगा कि मैं इसको यह दे दूँगा और इसका जो total है, फिर मैं 4,50 कर लूगा income tax वाले को बोलूँगा या जो भी government को बोलूँगा देखो भई, मेरा trial balance मैंने बना दिया मेरे accountant ने बहुत ज़्यादा try कर दिया उसके बाद भी गलती मिल नहीं रही है कभी कभी होता ना, गलती नहीं मिल रही है हमें तोरी time की महलत दो पर हमें since आपको trial balance submit करना है तो जो हमारी गलती है, जो नहीं मिल रहे है जो difference आ रहा है 450 minus 420, 30,000 difference यहां आ रहा है, हम दोनों का total तो match कर रहे है, पर हमेरा suspense है कि क्या हुआ, कि कौन सी गलती है तो हमने इसको debit में डाल दिया जहां पर कम है वहां डाल दिया और हमने trial balance को match तो जरूर किया है और देखो हमने trial balance को match कर लिया तो यहां पर आपना suspense account डाल दिया debit balance, वो यह वो यह बोल रहा है कि tally of the suspense account balance तो suspense account balance will be 30,000 debit balance एक और question करें, चलो एक और question करते है prepare the trial balance and prepare the suspense account चलो लास्ट चलो एक और question चलो फटाफाइट ठीक है ना, चलो, vehicle vehicle ठीक है ना, यही है ना vehicle हमेशा कहा जाएगा हमेशा यहाँ जाएगा हाफ़र यह मुझे पता है हमेशा debit में जाएगा rental, चलो मैं काम करता हूँ पहले मैं लिख देता हूँ rental और machine rental, rental मेरा खर्चा है हमेशा debit होता है आपको पता है चलो machinery हमेशा debit होगा यह भी पता है आपको उसके बाद sales sales हमेशा credit होती है sales हमेशा credit होती है because मेरी income है similarly creditor मुझे creditor को pay करना है तो हमेशा मेरा credit balance ही रहेगा और cash, cash का हमेशा debit balance रहेगा 80,000 रुपी मैं आपको फटा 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 इक हो कोशन इसलिए करा रहा हूँ तो आपको प्रेक्टिफ हो जाए purchase account purchase आपका 25,000 है आपका debtor है आपको लोगों से पैसे लेने है 30,000 रुपे लेने है तो debit में जाएगा bank balance 70,000 रुपे है bank balance का मतलब हो गया कि मुझे bank से पैसे लेने है 7,000,000 रुपे 7,000,000 रुपे 7,000,000 रुपे ठीक है न? हाँ उसके बाद capital 3,000,000 रुपे चलो capital हो जाएगा आपका हमेशा credit में जाएगा हमेशा credit में जाएगा ध्यान रखना capital का balance हमेशा credit में रहता है और salary आपको पता है अच्छी कासी बात पता है कि salary मेरा खर्चा है तो यह आपका beef अजाएगा आपने ये trial balance बना दिया वो बोलते है सबस्वेंश अकाओंगा balance निकालो चलो balance निकालते हैं चलो 8,000 प्लस 2,000 प्लस 40,000 प्लस 80,000 प्लस 25,000 प्लस 30,000 प्लस 7,000 लाग रुपी सबीफ हजार रुपे तो टोटल आ रहा है 9,05,000 रुपे 9,05,000 रुपे और यहां का जो टोटल आ रहा है वो कितना आ रहा है 90,000 प्लस 70,000 प्लस 3,000,000 रुपे तो टोटल आ रहा है 4,60,000 रुपे ये लो भई अब हमें से income tax वाले हैं जो भी हमें बोले हैं भी आफटाफट बताओ गलती कहां पे हमने का गलती में नहीं मालूम चल रही टाइब रही हम आपको submit कर देते हैं तो एक नया account बनाएंगे suspense account बनाएंगे और difference कहां पे आ रहा है यहां पे आ रहा है ना difference विकार ये कम आ रहा है तो 4,50,000 – 9,05,000 रुपे करेंगे तो 4,45,000 मैं यहां लिख दूँगा और यह मेरा suspense account हो गया और फिर मैं इन दोनों का जो total है वो बराबर कर लूँगा क्योंकि मुझे total तो बराबर करना पड़ेगा मुझे बताना पड़ेगा income tax वाले को या भी government को कि भाया मैंने tribe and submit कर रहा हूँ पर यह एक गलती है जो मेरा accountant को नहीं मिल रही है मुझे एक दो मैने का मुझे मौलत चाहिए पर फिर्स आपको document आज चाहिए तो यह रहा आपके लिए debit or credit का total clear है और यह मैंने बना दिया तो फिर्स वाकाओं का balance भी मैंने आपको पता दिया ओके संबन मैं अगर अच्छा लगा तो like जरू करो आपका एक like मुझे YouTube वाले को और ज्यादा लोगों को दिखाएगा and yes आपको amount भी contribute कर सकते आपको लगता ही lecture अच्छा है फ्री रहेगा मैंने यूट्यूब पर if you want to contribute super thanks के clip कर सकते हो subscribe जरू कर देना और group join कर लेना मेरी app डाउनलोड कर लेना account funder app जहां पर मेरा पूरा course अवेलेबल है हजारों बच्चों ने course लियावा है पूरा 100% 11th तर 12th का पूरा course अवेलेबल है वो देख लेना पहले से pre-recorded है अगर आपको लगा अच्छा तो ले लेना जब सब्सक्राइब जिरू करो आपका एक सब्सक्राइब बटन मुझे मोटिवेट करता है तो थैंक यू वेरी मच्च हवे वेरी नाइस दे ठेक केर